हेलो हाय नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Pratap। Welcome to my channel Pratap vlogs। मैं हूं अभी ओमान का मस्कट सिटी में और मैं बिलोंग्स करता हूं मैकेनिकल बैकग्राउंड से। और हम लोग आज जो टॉपिक का ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं वो भी मैकेनिकल का रिलेटेड है। हम लोग आज डिस्कशन करने वाले हैं bearing के ऊपर में। bearing को तो पहले हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं, उसका डेप्थ में चलेंगे और उसका बारे में और गहराई में जानेंगे। हम लोग आज डिस्कशन करेंगे bearing का पार्ट्स का, bearing जो टाइप कितना टाइप का है, स्लाइडिंग bearing क्या है, रोलिंग bearing क्या है, कंटैक्ट नेचर क्या होता है bearing का, रोलिंग एलिमेंट्स क्या होता है, लोड नेचर नेचर क्या होता है, लोड का नेचर क्या होता है, टाइप्स ऑफ लोड कितना टाइप का लोड होता है, और bearing रेशियो क्या होता है, और bearing मैन्युफैक्चरिंग का बहुत बड़ा बड़ा कौन कौन सा कंपनी है। चलते हैं
करते हैं bearing का एक नया अध्याय। पहला क्वेश्चन है types of bearing. How many types of bearing? Bearing कितना टाइप का होता है? bearing होता है दो टाइप का, एक friction bearing बा स्लाइडिंग bearing बोला जाता है, एक antifriction bearing बा रोलिंग bearing बोला जाता है। जो friction bearing है उसमें जर्नल bearing आता है, जो बुश टाइप का bearing होता है वो friction bearing आता है, क्योंकि उसमें ज़्यादा फ्रिक्शन पैदा होता है तो उसको friction bearing होता है। जो antifriction bearing होता है उसमें ball जैसा नहीं तो roller का चीज़ रहता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। रोलिंग bearing क्या है? रोलिंग bearing में ball bearing कितना टाइप का है? ball bearing चार टाइप का है। एक डीप ग्रूव ball bearing है, एक सेल्फ अलाइन ball bearing है, एक एंगुलर कंटैक्ट ball bearing है और एक थ्रस्ट ball bearing है। चार टाइप का ball bearing है। ball bearing, ball bearing जो है वो antifriction bearing में जाता है। antifriction bearing को हम लोग रोलिंग bearing भी बोलते हैं। रोलिंग bearing दो टाइप का होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। रोलिंग bearing, रोलिंग bearing कितना टाइप का होता है? रोलिंग bearing चार टाइप का होता है। रोलिंग bearing में अपनी antifriction bearing बोला जाता है। वो एक होता है स्फेरिकल roller bearing, दो होता है टैपर roller bearing, तीन होता है सिलेंड्रिकल roller bearing और चार होता है नीडल roller bearing. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। ball bearing का एलिमेंट्स क्या होता है? ball, ball bearing के रोलिंग एलिमेंट्स होता है, ball होता है और उसका कंटैक्ट नेचर होता है पॉइंट कंटैक्ट, क्योंकि ball का जो ये होता है शेप होता है वो राउंड होता है, तो वो पॉइंट कंटैक्ट में रहता है आउटर एस का साथ में, इनर एस का साथ में। और उसका रनिंग क्या होता है? वो रनिंग हाई स्पीड रनिंग होता है उसका, और लो लोड होता है। जिधर में लोड कम है और हाई स्पीड है उधर में ball bearing यूज़ करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। roller bearing, roller bearing का कंटैक्ट नेचर क्या होता है? roller bearing का कंटैक्ट नेचर होता है लाइन कंटैक्ट होता है। roller का तो शेप और दूसरा टाइप का रहता है, इसीलिए लाइन कंटैक्ट होता है। वो एक पॉइंट में नहीं होता है, वो लाइन कंटैक्ट होता है। और उसका रोलिंग एलिमेंट roller रहता है, ball में ball रहता है, इसमें roller रहता है। और उसका रनिंग होता है high load and low and medium speed है, स्पीड कम है और हाई लोड के लिए यूज किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। Deep groove ball bearing, deep groove ball bearing का लोड नेचर क्या होता है?
For high radial as well as axial load in both direction. जो बोथ डायरेक्शन में हाई रेडियल लोड भी लेता है और एक्सियल लोड भी लेता है, उसको हम लोग डीप ग्रूव ball bearing बोलते हैं। सेल्फ अलाइन ball bearing क्या होता है? सेल्फ अलाइन ball bearing होता है, उसका लोड नेचर क्या होता है? उसका लोड नेचर होता है फॉर रेडियल लोड ओनली, जिसमें रेडियल लोड ज़्यादा रहता है उधर में self align ball bearing use करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, एंगुलर कंटेक्ट ball bearing क्या है, लो, उसका लोड नेचर क्या है? एंगुलर कंटेक्ट ball bearing का लोड नेचर है for high axial load with radial load. जिधर में हाई एक्सियल लोड भी है और रेडियल लोड भी सेम कंडीशन में है, उधर में हम लोग angular contact ball bearing use करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, थ्रस्ट ball bearing क्या है? थ्रस्ट ball bearing का लोड नेचर क्या है? For axial load in one direction. Axial load एक ही डायरेक्शन में होता है तो उधर में हम लोग ज़्यादातर thrust thrust ball bearing use करते हैं। थ्रस्ट ball bearing यूज करने का एक ही फ़ायदा रहता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, स्फेरिकल roller bearing क्या है, उसका लोड नेचर क्या है? For high radial load and moderate axial load also, जिसमें हाई रेडियल लोड भी रहता है और मॉडरेट का एक्सियल लोड रहता है, उधर में स्फेरिकल roller bearing हम लोग यूज करते हैं। और taper roller bearing, taper roller bearing का लोड नेचर क्या है? For high radial and axial load in one direction. जो वन डायरेक्शन में हाई एक्सियल लोड भी रहता है और रेडियल लोड भी रहता है, उधर में हम लोग टैपर roller bearing यूज़ करते हैं। ज़्यादातर बड़ा बड़ा इक्विपमेंट में हम लोग ज़्यादातर स्फेरिकल roller bearing यूज़ करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, सिलिंड्रिकल roller bearing क्या है और हम लोग उसका लोड नेचर को पहचानते हैं। For high radial load and limited amount of axial load, जिधर में हाई रेडियल लोड रहता है और एक लिमिटेड जो सर्वाइवल, अ, लिमिटेड अमाउंट का एक्सियल लोड रहता है, उधर में हम लोग सिलिंड्रिकल, सिलिंड्रिकल roller bearing use करते हैं। नीडल roller bearing किधर यूज़ करते हैं, उसका लोड नेचर क्या होता है? Only suitable for radial load. जिधर में radial load only radial load होता है और नॉर्मल क्वांटिटी में होता है, उधर में हम लोग नीडल roller bearing यूज़ करते हैं। ज़्यादातर ये जो थ्रस्ट जिधर में फ़ायदा होता है उसी, उसी साइड में हम लोग नीडल roller bearing यूज़ करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, how many parts of a bearing. Bearing का कितना पार्ट्स होता है और उसका बारे में हम लोग पूरा डिटेल से हम लोग जानते हैं। bearing का एक एक पार्ट और उसका काम क्या है हम लोग जानते हैं। चलते हैं, उसका चार पार्ट्स है, एक आउटर रेस है, एक इनर रेस है और एक केज व सेपरेटर बोलते हैं, एक रोलिंग एलिमेंट है। bearing का चार पार्ट है, मेनली ज़्यादातर चार पार्ट है, आउटर रेस है, इनर रेस है और केज व सेपरेटर बोलते हैं। और रोलिंग एलिमेंट्स जो है, बॉल भी हो सकता है, रोलर भी हो सकता है, स्फेरिकल रोलर भी हो सकता है, चाहे नीडल रोलर भी हो सकता है। कोई भी बॉल, बॉल किसी भी बॉल को हम लोग यूज कर सकते हैं। बस bearing का वही जो चार पार्ट है वही रहेगा, बस रोलिंग एलिमेंट जो हम लोग यूज करेंगे वही चेंज हो जाएगा, कहीं पे बॉल हो जाएगा, कहीं पे सिलिंड्रिकल roller bearing हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, what is the function of parts of a bearing. जो bearing का पार्ट होता है उसका क्या-क्या काम रहता है, क्यों हम लोग यूज करते हैं, चलते हैं देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में।
जो bearing में चार पार्ट रहता है उसका क्या क्या फंक्शन होता है, चलते हैं। एक में है outer race and inner race housing for rolling elements. जो आउटर रेस और इनर रेस है वो रोलिंग एलिमेंट्स का प्रोवाइड करते हैं, हाउसिंग का काम करते हैं। और दो नंबर पे है cage. Cage maintain the distance और gap between the rolling elements. जो रोलिंग एलिमेंट है, चाहे ball है चाहे roller है, उसको बराबर गैप मेंटेन करता है। कहीं किधर में गैप कम और गैप ज़्यादा नहीं होना चाहिए। रोलिंग एलिमेंट अपना अपना जगह में रहना चाहिए। तीन में है rolling element carry load while minimise friction. जो रोलिंग एलिमेंट है वो जितना भी लोड होता है वो मिनिमाइज करता है फ्रिक्शन को। फ्रिक्शन जो पैदा होता है वो फ्रिक्शन को मिनिमाइज करता है रोलिंग एलिमेंट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, which type of load are acting on bearing. Bearing में जो चलने का टाइम है क्या क्या लोड उसी में आता है और क्या क्या लोड को वो लेके चलता है। जो भी bearing है, कहीं पे भी ball bearing है, नीडल bearing bearing है, स्फेरिकल roller bearing है, वो किसमें क्या क्या लोड आता है, चलते हैं देखते हैं। एक में है रेडियल लोड आता है। रेडियल लोड आता है जो टॉप से आता है रेडियल लोड। जो सेकंड में है थ्रस्ट है, वह एक्सियल लोड होता है। थ्रस्ट जिसमें होता है उसको एक्सियल लोड भी बोलता है। एक्सियल लोड मतलब कहीं साइड से, एक साइड से पड़ता है तो उसको एक्सियल लोड बोलते हैं। और एंगुलर व कंबाइंड लोड, एंगुलर को जो कंबाइंड लोड भी बोला जाता है, जो कि दोनों तरफ से एक्सियल लोड भी आता है और रेडियल लोड भी आता है। दोनों लोड जब कंबाइन होके पड़ता है उसको हम लोग कंबाइंड लोड या एंगुलर लोड बोलते हैं। एंगुलर लोड का मतलब यही होता है। डिफरेंस भी कभी-कभी पूछते हैं इंटरव्यू में, थ्रस्ट लोड और एंगुलर लोड में डिफरेंस क्या होता है, थ्रस्ट रोलर वो किधर में यूज करते हैं, इसका बारे में प्रॉपर नॉलेज ले लीजिए। Which bearing is use for high speed and low load, वो कौन सा bearing है जो हाई स्पीड और लो लोड में यूज़ करते हैं, उसका आंसर है ball bearing. Ball bearing हम लोग हाई स्पीड और लो लोड में यूज़ करते हैं, जिधर पे लोड कम है और स्पीड हमको ज़्यादा चाहिए उधर में हम लोग ball bearing यूज़ करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, which bearing is used for high load and low और मीडियम स्पीड। किधर में, जिधर में मीडियम और लो स्पीड है और हाई लोड हम लोग को ये करता है, हम लोग कौन सा bearing यूज़ करेंगे, उसका आंसर है roller bearing. हम लोग जितने roller bearing उधर यूज़ करेंगे जिधर में हाई लोड और मीडियम स्पीड है, स्पीड ज़्यादा नहीं है और लोड बहुत है, उधर में हम लोग roller bearing यूज़ करेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, what is the function of bearing. Bearing का क्या फंक्शन है, हम लोग क्यों यूज़ करते हैं bearing को, bearing यूज़ करने से हमको क्या फ़ायदा मिलता है, चलते हैं देखते हैं आंसर क्या है।
आंसर एक में है it holds the shaft in correct position. Bearing shaft को करेक्ट पोजीशन में पकड़ के रखता है। It reduces friction and provide smooth operation. वो फ्रिक्शन को कम करता है और जो है स्मूथ ऑपरेशन प्रोवाइड करता है। इट रिड्यूस एनर्जी कंजप्शन, जो भी एनर्जी कंजप्शन होता है उसको कम कर देता है। It reduce wear and tear of a parts, कहीं पे पार्ट्स को डैमेज होने का खतरा नहीं होता है, वो वियर एंड टीयर को मेंटेन कर लेता है। ज़्यादातर हम लोग यही चार पांच चीज़ के लिए यूज़ करते हैं। और इट कैरी लोड, हम लोग जो भी लोड होता है वो डिवाइड करके bearing में सपोर्ट करके वो bearing ले लेता है। ज़्यादातर इक्विपमेंट का ऊपर में लोड नहीं आता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। Which material is used in bearing to avoid direct metal to metal contact. हम लोग ऐसा क्या चीज़ bearing में यूज करते हैं जो कि मेटल टू मेटल कंटेक्ट नहीं होता है? उसका आंसर है हम लोग ग्रीस भी यूज करते हैं, कहीं कहीं जगह पे ऑयल भी यूज़ करते हैं जो कि lubricant आइटम होता है। हम लोग जो रोलिंग एलिमेंट्स है उसको कूलिंग करके रखता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। What is the bearing normal operating temperature. वो जो bearing का नॉर्मल टेम्परेचर है, ऑपरेटिंग टेम्परेचर है, वो कितना होता है एक bearing का? एक bearing का टेम्परेचर होता है 40 टू 80 डिग्री सेल्सियस। ध्यान दीजिएगा इसमें क्वेश्चन का ऊपर में 40 से 80 डिग्री सेल्सियस नॉर्मल ऑपरेटिंग टेम्परेचर होता है एक bearing का। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। In bearing number fourth two zero E K which digit indicate the bearing number. Fourth two zero E K में कौन सा नंबर bearing इंडिकेट करता है कि bearing नंबर को इंडिकेट करता है, कौन सा टाइप का bearing इंडिकेट करता है? चलते हैं आंसर जानते हैं। फर्स्ट डिजिट मीन्स 2, जो 2 है फर्स्ट डिजिट है वो कौन सा टाइप का bearing है वो उसको इंडिकेट करता है। जो bearing का पहला नंबर होता है वो इंडिकेट करता है वो किस टाइप का bearing है और वो कहाँ पे लगेगा, वो कितना लोड ले सकता है, उसका बारे में सब कुछ पता चलता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। Which parts of bearing is not rotate after installation. वो bearing का ऐसा कौन सा पार्ट है जो इंस्टॉलेशन का बाद में रोटेट नहीं करता है, वो ऐसा रहता है, रोटेट नहीं करता है। चलते हैं आंसर देखते हैं। आउटर रेस, जो आउटर रेस होता है bearing का वो फिक्स होता है, इनर रेस, इनर रेस भी घूमता है, उसका साथ में रोलिंग एलिमेंट्स भी घूमता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। How many types of bearing. Bearing कितना टाइप का है? ज़्यादातर यही क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत सारा इंटरव्यू में पूछा जाता है कितना टाइप का bearing होता है, और bearing कित ज़्यादातर पूछा जाता है यही क्वेश्चन। चलते हैं आंसर जानते हैं।
Bearing होता है दो टाइप का, एक friction bearing होता है, एक antifriction bearing होता है। आप जो भी बेरिंग्स का डिटेल्स है आप खुद प्रैक्टिस करके जाइएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, what is the purpose of using grease in bearing. Bearing में ग्रीस को यूज, यूज करने से हम लोग को क्या फ़ायदा मिलता है, उसका पर्पस क्या होता है, हम लोग bearing में क्यों ग्रीस यूज करते हैं। चलते हैं आंसर का तरफ, देखते हैं। Reduce friction and minimise wear and tear. जो भी bearing का फ्रिक्शन होता है, फ्रिक्शन पैदा होता है, जो लोड का वजह से फ्रिक्शन होता है वो फ्रिक्शन को रिड्यूस कर देता है, और जो वेयर एंड टीयर होता है जो bearing में नहीं तो इक्विपमेंट को डैमेज करने वाला चीज़ है, वो bearing अपना ऊपर ले लेता है। जैसा कि हम लोग कहीं पे लोड ज़्यादा है, हम लोग ball bearing लगाए हुए हैं, वो ज़्यादातर नहीं चलने वाला है, क्योंकि उधर में हम लोग स्फेरिकल roller bearing, roller type का bearing चाहिए, क्योंकि ball bearing हम लोग उधर यूज़ करते हैं जिधर में स्पीड ज़्यादा है और लोड कम है, उसी जगह पे हम लोग यूज़ करेंगे। Bearing जैसा लोड है उसी हिसाब से हम लोगों को bearing यूज करना पड़ेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, what is the ID of bearing number 6201। हम लोग तो पहले डिस्कशन कर चुके हैं, जो लास्ट टू जी डिजिट है bearing नंबर का, जीरो जीरो होगा तो टेन एम एम, जीरो वन होगा तो ट्वेल्व एम एम, जीरो थ्री होगा तो फिफ्टीन एम एम और जीरो थ्री होगा तो सेवेंटीन एम एम है, जीरो टू होगा तो फिफ्टीन एम एम है, इसका लास्ट में है जीरो वन एम एम है, उसका मतलब ट्वेल्व एम एम है। जो ला-, bearing का लास्ट जो टू bearing का लास्ट टू डिजिट जीरो जीरो होगा तो ten M M, zero one होगा तो ट्वेल्व एम एम, जीरो टू होगा तो फिफ-, अ, फिफ्टीन एम एम और जीरो थ्री होगा तो सेवेंटीन एम एम रखता है, क्योंकि जीरो जीरो से कैल-, कैलकुलेशन स्टार्ट होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, what is the ratio of taper bore bearing like triple two one eight E K. जिधर में ई के रहता है हम लोग समझते हैं कि ये टेपर बोर bearing है। जो टेपर बोर bearing का रेशियो कैसा पता करते हैं, हम लोग चलते हैं आंसर में। One is to twelve ratio हम लोग कैसे पता करते हैं उसका बारे में आप लोग कमेंट करेगा तो मैं आप लोगों को तो मालूम होगा गियर बॉक्स का रेशियो सुने होंगे, पर जो bearing का रेशियो आप कभी सुने नहीं होंगे, इसीलिए आप लोग बोलेंगे तो उसका ऊपर एक नया वीडियो बनाएंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, why adapter sleeve mounting bearing is used in conveyor pulley plumber block. Plumber block का जो कन्वेयर लाइन प्लम्बर ब्लॉक होता है उसमें क्यों अडैप्टर स्लीव वाला bearing क्यों लगता है और उसमें से क्या फ़ायदा मिलता है। ज़्यादातर हम लोग कन्वेयर लाइन में टेपर बोर bearing यूज करते हैं जिसमें एडाप्टर स्लीव माउंटिंग होता है। एडाप्टर स्लीव माउंटिंग क्यों करते हैं हम लोग, क्यों क्या फ़ायदा मिलता है, चलते हैं आंसर देखते हैं। For easy mounting and maintenance, जो भी हम लोग एडाप्टर स्लीव यूज़ करता है उसको मेंटेनेंस के लिए इजी रहता है और वो माउंटिंग करने के लिए सटीक रहता है, तो उसका वेयर एंड टीयर होने का भी कोई चांसेस नहीं है और वो मेंटेनेंस में ज़्यादातर बहुत सहायक करता है, बहुत इजी होता है चेंज करने में और उसका कस्ट भी ज़्यादा इफेक्ट नहीं होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, tell the some bearing manufacturing company name. जो बड़ा बड़ा मैन्युफैक्चरिंग bearing का है उसका नाम बताइए। ज़्यादातर हम लोग सुने होंगे बहुत बड़ा बड़ा कंपनी का नाम है इसमें, जैसे कि एस के एफ हो गया, फैग हो गया, एन टी एन का कंपनी हो गया और टिमकिन का कंपनी हो गया। ज़्यादातर हम लोग बहुत बड़ा बड़ा इंडस्ट्री में फैग का भी यूज़ करते हैं और एस के एफ का भी बहुत यूज़ करते हैं और टेमकिन का भी यूज़ करते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। What does indicate C three in bearing number. जो bearing नंबर है लास्ट में सी थ्री क्या मेंशन, क्या वो दर्शाता है, वो कौन सा चीज़ होता है? वो है इंटरनल क्लियरेंस। जो बॉल और जो इनर एस और आउटर एस में जो ये वो क्लियरेंस रहता है वो क्लियरेंस को दर्शाता है सी थ्री। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। Which tool is used for measuring the internal clearance of a bearing. जो इंटरनल क्लियरेंस होता है bearing में वो कौन सा चीज़ से नापा जाता है? वो है फिलर गेज। फिलर गेज का माध्यम से हम लोग क्लियरेंस, जो इंटरनल क्लियरेंस रहता है bearing का, उसको नापते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। Which measuring instrument is use to measure bearing dimension. जो भी bearing का डायमेंशन होता है उसको हम लोग कौन सा मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट में नापते हैं? चलते हैं आंसर के तरफ। वो आंसर है वर्नियर कैलिपर। वर्नियर कैलिपर का थ्रू में हम लोग एक्यूरेट bearing का जो है डायमेंशन हम लोग नाप सकते हैं, इसीलिए हम लोग वर्नियर कैलिपर का सहायता लेते हैं। वर्नियर कैलिपर से वर्नियर कैलिपर हमारा प्रिसीशन इंस्ट्रूमेंट होता है, उसमें से मेजरिंग और डायमेंशन बराबर आता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। What is the function of cage in bearing. जो bearing में केज होता है उसका क्या फंक्शन होता है, हम लोग क्यों केज को देते हैं? और केज का भी बहुत वेरियस टाइप का आता है, जिसका जैसा bearing रहता है उस टाइप का केज आता है। चलते हैं आंसर का तरफ। To maintain the distance of rolling element. जो भी रोलिंग एलिमेंट है उसको डिस्टेंस मेंटेन करके रखता है और उसको कैपेसिटी को बढ़ाता है, क्योंकि रोलिंग एलिमेंट्स अपना जगह पे रहेंगे तो थोड़ा ज़्यादा देर तक चलेंगे, क्योंकि वो, तो वो अपना जगह में नहीं रहेंगे, अपना डिस्टेंस मेंटेन करके नहीं रहेंगे तो वो ख़राब होने का जल्दी चांसेस है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। व्हाई bearing is used. हम लोग bearing को क्यों यूज़ करते हैं, bearing में क्या फ़ायदा मिलता है हम लोगों को? ज़्यादातर क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछा जाता है bearing हम लोग क्यों यूज़ करता है और जो अभी friction bearing क्यों यूज़ नहीं करता है, antifriction bearing ज़्यादातर क्यों यूज़ करते हैं। चलते हैं आंसर का तरफ। To reduce rotational friction and carry load. जो भी रोटेशनल फ्रिक्शन होता है, जो भी कोई इक्विपमेंट घूमता है उसका रोटेशनल फ्रिक्शन को कम करता है और जो उसका ऊपर लोड आता है उसको कैरी करके वो कैरी फॉरवर्ड करके चलता है। और उसका हम लोग यूज करने का और एक फ़ायदा होता है, जो भी वेयर एंड टीयर होने का चांसेस है इक्विपमेंट के साथ में वो।
धन्यवाद दोस्तों मेरा वीडियो में बने रहने के लिए। और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरा वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्त लोगों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले। और कहीं पे भी और कोई क्यूरी है नहीं तो ये रिलेटेड का कोई क्वेश्चन है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। कमेंट सेक्शन में बताएंगे तो मैं उसका रिलेटेड जो भी वीडियो होगा बनाऊंगा, नहीं तो आपको उधर मैं आंसर करने के लिए कोशिश करूंगा। धन्यवाद। जय जगन्नाथ। सलाम, आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार।